Traders welcome to my channel price action matter. And दोस्तों आज यहाँ पे हम लोग डिस्कस करेंगे कुछ फर्टिलाइज़र स्टॉक्स के बारे में या Chemical स्टॉक के बारे में। तो दोस्तों यहाँ पे आपको एक अच्छी अपॉर्चुनिटी मिल रही है जिसमें आप अपने नज़रें बना सकते हो। एंड दोस्तों साथ ही साथ में अगर आप नए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे हम लोग swing trading से रिलेटेड आपको सारा कंटेंट प्रोवाइड करते हैं। एंड उसके साथ ही डेली मैं आके यहाँ पे आप लोगों के साथ में कुछ इंपॉर्टेंट स्टॉक को भी डिस्कस करता हूँ जहाँ पे हम अच्छे रिटर्न्स हमें मिलते हैं या फिर हमारी लर्निंग और भी स्ट्रॉन्ग होती है। एंड दोस्तों जो हमारा जो पहला स्टॉक है वो है ALKYL AMINES. एंड ये इसका मंथली चार्ट खुला हुआ है। एंड you can see कि स्टॉक पैंतालीस सौ पे था, सैंतालीस सौ के हाई लगा के आया था। एंड एक काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे गिरावट देखने को मिला है, एक प्रेशर देखने को मिला। एंड उसके बाद में कहीं ना कहीं दोस्तों स्टॉक एक अच्छा खासा यहाँ से करेक्ट हो चुका है। एटलीस्ट एटलीस्ट ये स्टॉक दोस्तों फिफ्टी टू सिक्सटी परसेंट करेक्ट हो चुका है, ठीक है। एंड अभी यहाँ पे हम लोग इसको एक बार डेली टाइम फ्रेम में देखेंगे तो यहाँ पे क्या इंपॉर्टेंट दिख रहा है। आप देखोगे कि यहाँ पे आर एस आई सिक्सटी के ऊपर जा चुका है एंड उसके बाद में ये एक रेसिस्टेंस ले रहा है, ठीक है, two hundred E M A का। एंड uh, अब यहाँ पे देखो एक वॉल्यूम भी आए हैं, ठीक है। तो अभी क्या है कि ये स्टॉक आप देखोगे कि अच्छे से यहाँ पे two hundred E M A के नीचे है, तो ओवरऑल ये एक डाउन ट्रेंड में है। एंड अगर यहाँ पे ये जो इंपॉर्टेंट इसके लेवल्स हैं दोस्तों, अगर ये लेवल्स इसके ब्रेक हो जाते हैं तो कहीं ना कहीं दोस्तों ये स्टॉक में आपको एक तेज़ी दिखाई दे सकती है। एंड साथ ही साथ टू हंड्रेड ई एम ए भी ब्रेक होगा तो कम से कम यहाँ पे ट्वेंटी फाइव हंड्रेड तक के टारगेट हम लोग एक्सपेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आपको सिर्फ मोमेंटम स्ट्रैटेजी लगानी है जो मैंने आप लोगों को बता के रखी हुई है, ठीक है। जैसे इस कैंडल का हाई ब्रेक होता है या ये, ये वाले जो लेवल्स हैं ब्रेक होते हैं, आप यहाँ पे एक ट्रेड ले सकते हो, ठीक है। तो इस तरीके से इसमें प्लानिंग रखेंगे। एंड क्योंकि chemical sectors and fertiliser sectors में एक पॉजिटिविटी बनी हुई है अभी बजट्स को लेके, तो इस वजह से इस स्टॉक को पिक किया गया है। तो यहाँ पे आप एक मौका ढूंढ सकते हैं बॉटम में ख़रीदने का एंड एक अच्छा स्विंग ट्रेड आपको यहाँ पे मिल सकता है। एंड इसके अलावा मैंने आप लोगों को दोस्तों दीपक फर्टिलाइज़र के बारे में बताया ही था, ऑलरेडी हम लोगों ने यहाँ पे डिस्कस किया था इस पर्टिकुलर जगह पे। एंड आप देखोगे वहाँ से इस स्टॉक ने हम लोगों को आ, यहाँ पे twenty two twenty four percent return दे दिए हैं, ठीक है। एच एस सी एल ये भी Chemical का ही स्टॉक है, इसको भी हम लोग डिस्कस किया तो यहाँ पे फाइव परसेंट के रिटर्न्स अभी हमें आज ही के दिन मिल गए, ठीक है। तो इस तरीके से अभी ये सारे स्टॉक्स हैं। एंड नेक्स्ट स्टॉक है दोस्तों हमारा जी एस सी एल। तो जी एस सी एल में भी आप देखोगे काफ़ी अच्छा एक प्राइस एक्शन बना हुआ है। एंड देखोगे तो ये भी स्टॉक टू हंड्रेड ई एम ए के नीचे था, ठीक है, था तो ये भी डाउन ट्रेंड, बट कहीं ना कहीं दोस्तों देखो जैसे ही मार्केट में एक पॉजिटिव सेंटीमेंट्स आते हैं स्टॉक तुरंत चेंज हो जाते हैं, इसीलिए मैंने आपको वो ALKYL AMINES वाला स्टॉक दिया है। एंड यहाँ पे आप देखोगे कि एक काफ़ी अच्छा प्राइस एक्शन बना था, प्राइस ऊपर था। एंड उसके बाद में यहाँ पे एक रेंज बना के एक ब्रेकआउट दिया, तो यहाँ पे भी एक अच्छा यहाँ पे एक ट्रेड मिल सकता है कल आपको। अगर इसके हाई ब्रेक होते हैं फाइव डबल सिक्स के लेवल, तब आप यहाँ पे स्टॉक को बाय कर सकते हो, या फिर आपको ये वन आवर टाइम फ्रेम में मैं आपको दिखाता हूँ, वन आवर टाइम फ्रेम में अगर आपको ये 540 के अप्रॉक्स मिल जाता है तो भी यहाँ पे एक अच्छी आपकी एंट्री होगी, क्योंकि वन आवर टाइम फ्रेम में थोड़ा सा ओवरबॉट जोन दिख रहा है, तो इट कुड बी पॉसिबल एक रिट्रेसमेंट आ जाए एंड फिर ये ऊपर चला जाए। तो इस ये दोनों चीज़ें आपको दोनों कंडीशंस याद रखनी है। एंड इस स्टॉक के टारगेट्स की अगर बात करें तो कहीं ना कहीं दोस्तों यहाँ से ये 620 एंड उसके बाद सिक्स सिक्स सिक्सटी तक जा सकता है, जो इसके ऑल टाइम हाई थे। तो स्टॉक अभी काफ़ी ज़्यादा रनअप किया नहीं है, तो यहाँ पे एक अच्छी अपॉर्चुनिटी है दोस्तों। एंड नेक्स्ट स्टॉक है हमारा FCL। तो FCL को भी अगर आप देखोगे तो यहाँ पे आप देखोगे कि काफ़ी अच्छे से एक प्राइस एक्शन यहाँ पे दिख रहा है हम लोगों को। एंड ये इस लेवल का एक ब्रेकआउट भी होता हुआ दिख रहा है हमें 370 के लेवल का। एंड यहाँ पे एक वॉल्यूम एक्टिविटी हुई है। एंड RSI आप देखोगे जस्ट मतलब कि 58 पे है, एकदम 60 पे पहुंचने वाला। तो अगर कल ये इसके ऊपर निकलता है तो कहीं ना कहीं RSI 60 पे आ जाएगा। एंड जैसे ये लेवल दोस्तों ब्रेक होंगे, आप लोगों के लिए मार्क कर देता हूँ, ये 383 के जो ये लेवल्स हैं दोस्तों, जैसे ये ब्रेक होते हैं तो आप यहाँ पे एक ट्रेड को प्लान कर सकते हो। एंड एक छोटे स्टॉप लॉस के साथ में आपको काफ़ी अच्छे यहाँ पे 460 तक के टारगेट मिल जाएंगे। एंड फर्स्ट टारगेट हमारा दोस्तों कहीं ना कहीं 420 के अराउंड रहेगा, ठीक है। तो यहाँ पे इस स्टॉक को भी आपको ध्यान में रखना है एंड इस स्टॉक को मिस मत करिएगा, ठीक है। यहाँ पे एक अच्छा सेंटीमेंट बने हुए हैं तो इन स्टॉक पे ज़रूर आप रिस्क ले सकते हो। देखिए शेयर मार्केट में क्या है, रिस्क तो है ही एंड आपका स्टॉप लॉस आपके हाथ में है, ठीक है। तो ऐसी जगह रिस्क लिया जाए जहाँ पे हमें एक वैल्यू जगह मिल रही है, जहाँ पे एक अच्छा प्राइस एक्शन है, जहाँ पे अच्छे सेंटीमेंट्स है, तो कहीं ना कहीं उन जगह पे रिस्क लेना में आपको एक अच्छा फ़ायदा हो सकता है रेदर देन उन स्टॉक्स में जहाँ पे कोई मूवमेंट ही नहीं आ रहा है, ठीक है। तो ये चीज़ें आपको ध्यान रखनी है। एंड जैसे कि अभी आप अगर आप देखोगे तो आज एक स्टॉक था RCF, तो इस स्टॉक को भी मैं आप लोगों को बता देता हूँ। इस स्टॉक में भी कहीं ना कहीं 20% का आज एक मूव आया है। एंड अगर इसको हम लोग यहाँ पे मंथली में देखें तो कहीं ना कहीं दोस्तों यहाँ पे काफ़ी अच्छा एक, एक अच्छा यहाँ पे एक ब्रेकआउट आता हुआ दिखा है। एंड आप देखोगे स्टॉक नीचे था एंड इस महीने ये काफ़ी अच्छे से ऊपर आया है एंड अपने जो ये प्रीवियस जो हाई थे इसको इसने ब्रेक किया। तो आने वाले टाइम में इन स्टॉक्स में भी आपको एक तेज़ी दिखाई दे सकती है। एंड नेक्स्ट स्टॉक है FACT, ठीक है, फर्टिलाइज़र एंड केमिकल। तो इस स्टॉक को भी आप देखो यहाँ पे भी कहीं ना कहीं दोस्तों ये स्टॉक आज 20% बढ़ा। तो ये जो फर्टिलाइज़र से रिलेटेड स्टॉक्स हैं इनमें भी काफ़ी तेज़ी रही है। एंड देखोगे इस स्टॉक ने भी अपने प्रीवियस जो इसके हाई थे उसको ब्रेक कर दिया है। तो कहीं ना कहीं दोस्तों अभी ये जो स्टॉक है जो मैंने आपको बताया alkyl amine, G S C L, F C L, तो ये स्टॉक अभी उतना नहीं भागे हैं, जिसमें से मुझे लगता है ये GHCL को भी काफ़ी फ़ायदा हो सकता है, ठीक है। एंड यहाँ पे दोस्तों देखोगे काफ़ी अच्छा एक प्राइस एक्शन बना हुआ है मंथली टाइम फ्रेम में। अगर हम इसको फिबोनाची से कनेक्ट करें तो आप देखोगे कि यहाँ पे 50% एरिया के पास में ये स्ट्रगल किया एंड देन ये ऊपर निकल रहा है, तो यहाँ से एक अच्छा आपको एक अच्छा ट्रेड मिल सकता है। तो कैसा लगा आपको ये एनालिसिस प्लीज़ ज़रूर बताइएगा। एंड दोस्तों आप भी अपने व्यू हमारे साथ में शेयर कर सकते हैं, आप कोई और स्टॉक हो तो ज़रूर से बताइएगा। एंड मिलते हैं फिर नए वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, see you, take care.